तो मित्रों स्वागत है आपका और आईपीएल का मैच नंबर 11 LSG और पंजाब के बीच खेला जाने वाला और यह मैच लखनऊ के इक्यावन स्टेडियम में होगा। अगर आप भी इस मैच की मेगा ग्रैंड लीग की टीम चाहते हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं प्रोबेबल प्लेइंग 11, पिच रिपोर्ट और हेड टू हेड के रिकॉर्ड में बारे में बात करेंगे। उसके बाद वेन्यू स्टेट क्या क्या है इस लखनऊ के, उस पर भी बात करेंगे। उसके बाद इस मैच के लिए जो भी टीम बनाएंगे उसके लिए सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन कौन हो सकते हैं ये भी मैं बताऊंगा। उसके बाद इस ग्राउंड के स्कोरिंग पैटर्न क्या क्या है, इन सभी पॉइंट पर आज बात करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों टीमों के प्रोबेबल प्लेइंग 11 पर। तो सबसे पहले लखनऊ के करते हैं तो केएल राहुल, क्विंटन डिकॉक दोनों ओपनिंग पर आएंगे। नंबर 3 पर आएंगे देवदत्त पडिक्कल और चौथे नंबर पर आएंगे निकोलस पूरन। नंबर 5 पर कुणाल पांड्या दिखाई देंगे और नंबर 6 पर आपको मार्कस स्टोइनिस दिखाई देंगे और नंबर 7 पर आपको दीपक दीपक हुड्डा नजर आएंगे जो कि बॉलिंग भी डाल सकते हैं। उसके बाद नंबर 8 पर रवि बिश्नोई आएंगे और नंबर 9 पर मोहसिन खान और नंबर 10 पर नवीन उल हक और 11 पर आएंगे यश ठाकुर और आपको इंपैक्ट प्लेयर में आयुष बदोनी देखने को मिलेंगे। वहीं पंजाब की प्लेइंग 11 के बारे में बात करें तो शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो ओपनिंग पर आएंगे और नंबर 3 पर आएंगे सैम करन, नंबर 4 पर आएंगे जितेश शर्मा और नंबर 5 पर आपको लियम लिविंगस्टन दिखाई देंगे और नंबर 6 पर शशांक सिंह दिखाई देंगे और नंबर 7 पर आपको हरप्रीत बरार दिखाई देंगे और 8 पर दिखाई देंगे हर्षल पटेल और नवे नंबर पर आपको दिखाई देंगे कगिसो रबाडा और नंबर 10 पर आपको अर्शदीप सिंह दिखाई देंगे और 11 नंबर पर आपको राहुल चहर दिखाई देंगे। और इम्पैक्ट प्लेयर में प्रभ सिमरन सिंह आएंगे जो कि ओपनिंग भी ओपनिंग तो नहीं तीसरे नंबर पर खेलेंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और अगर इस प्लेइंग 11 में कुछ चेंज हुआ तो ये मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा, तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोनों टीमों के हेड टू हेड रिपोर्ट पर बात करें तो अब तक यहाँ पर 3 मैच खेल चुके हैं और उसमें से 2 तो लखनऊ ने जीते और एक जीता है पंजाब ने। तो आप देख सकते हो लखनऊ थोड़ी हैवी पड़ती है लेकिन दोनों ही लगभग बराबर ही है। तो वही इस मैच के वेदर रिपोर्ट की बात करो तो यहाँ पर 30 डिग्री तापमान रहने वाला है। उसके बाद बारिश के चांस 0% है, यहाँ पर बारिश की कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद पिच बिहेवियर की बात करें तो यहाँ पर बैलेंस पिच रहने वाला है, लेकिन स्पिन को ज़्यादा हेल्प करेगा और बेस्ट शूटर तो ये स्पिन को ही है क्योंकि ये फास्ट बॉलर को कम शूट करता है, लेकिन विकेट फास्ट बॉलर ने भी निकाला है, इस बात को भी ध्यान में रखना, लेकिन स्पिन को ज़्यादा शूट करता है। तो इस ग्राउंड पर स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर 150 से कम 3 बार बन चुकी है और 150 से एक सौ उनसत्तर के बीच एक बार ही बने और एक सौ सत्तर से एक सौ उन्नबे के बीच 2 बार बन चुके हैं और 190 से पार एक बार ही बने। तो यहाँ पर देख सकते हो आप 150 से कम ज़्यादा बनते हैं और एक सौ मतलब 200 का स्कोर यहाँ पर बहुत ही कम बनता है। भाई इस वेन्यू पर आईपीएल के स्टेट की बात करें तो यहाँ पर टोटल 7 मैच प्ले हो चुके हैं और इसमें से जिसने बैटिंग फर्स्ट की है वो 5 मैच जीती है और सेकंड बैटिंग करने वाले ने 2 मैच जीते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो बैटिंग फर्स्ट करेगा उसके ज़्यादा जीतने के चांस है। तो इस बात को आपको जरूर ध्यान में रखना है और उस हिसाब से टीम बनानी है। और कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होगा ये अपन बाद में बात करेंगे। वही इस वेन्यू पर बॉलर्स के स्टेट की बात करें तो 7 मैच प्ले हो चुके हैं, उसमें से पेसर्स को 48 विकेट मिले तो वहीं पर स्पिनर को 40 विकेट मिले। लेकिन दोस्तों इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि स्पिन पिच रहने वाली है, यहाँ पर भले विकेट थोड़े कम दिखा रहा है लेकिन ये स्पिन पिच रहेगा। फास्टर को भी विकेट तो मिलेंगे लेकिन स्पिन के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है और यहाँ पर लो स्कोरिंग मैच होगा। और इस मैच की पिच रिपोर्ट पर बात करें तो यहाँ पर बॉलिंग पिच रहने वाली है। मैंने पहले बताया था बॉलिंग पिच स्पिन को हेल्प करती है, तो यहाँ पर बॉलिंग पिच रहने वाली है और यहाँ का एवरेज स्कोर एक रन ही है। तो आप देख सकते हो डेढ़ सौ के आसपास ही बनते हैं ज़्यादातर। उसके बाद यहाँ का हाईएस्ट स्कोर है एक सौ तिरानवे रन, जो कि LSG ने बनाया। उसके बाद यहाँ का लोएस्ट स्कोर है एक सौ आठ रन, तो आप देख सकते हो डेढ़ सौ के पास ही स्कोर बनेगा इस एक डेढ़ सौ से एक सौ साठ के बीच। तो इस बात को ध्यान में रखकर ही टीम बनानी है। तो चलिए अब टीम को क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर लोकेश राहुल देखने को मिल जाएंगे और उसके बाद डिकॉक देखने को मिल जाएंगे, निकोलस पूरन देखने को मिल जाएंगे और जय जय शर्मा यानी जितेश शर्मा देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर प्रभ सिमरन सिंह है। तो पांचों ही बैट्समैन खेलने वाले ही है, लेकिन आपको इसमें से कुछ ना कुछ सेलेक्ट करने पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं लोकेश राहुल को सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि पिछले मैच में अच्छा प्रदर्शन करके आ रहे हैं और ओपनिंग पर आते हैं और अच्छे फॉर्म में भी है। उसके बाद बात करें तो आपको यहाँ पर निकोलस पूरन को रहना है, क्योंकि मैंने बोला था आपको यह एवरेज स्कोर बनेगा और ये इनकी बैटिंग आएगी तो ये नीचे से जल्दी से खेलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर जितेश शर्मा को जरूर लेना है क्योंकि ये भी आएंगे चौथे नंबर तक, तो इस बार क्यों बैटिंग पिच है ही नहीं है, तो उस हिसाब से आपको इनको जरूर लेना है। उसके बाद बात करें बैटिंग सेक्शन की, यहाँ पर शिखर धवन देखने को मिल जाएंगे, जोनी बेरेस्टो देखने को मिल जाएंगे, काइल मार्स देखने को मिल जाएंगे, देवदत्त पडिक्कल देखने को मिल जाएंगे और इसमें से तो कोई नहीं खेलेगा। उसके बाद दीपक हुड्डा है और आयुष बदोनी है, उसके बाद शशांक सिंह है, उसके बाद ये सारे खेलने वाले नहीं है। उसके बाद यहाँ से सिर्फ आपको शिखर धवन को ही सेलेक्ट करना है क्योंकि ये सेकेंड इनिंग में बहुत ही अच्छा खेलते हैं, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने फर्स्ट इनिंग में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था। तो यहाँ पर जॉनी बेयरस्टो को मैं छोड़ रहा हूँ क्योंकि ये स्पिन फ्रेंडली पिच रहने वाली और ये जल्दी आउट हो जाएंगे। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर सैम करन देखने को मिल जाएंगे, मार्कस स्टोइनिस देखने को मिल जाएंगे, लियाम लिविंगस्टोन देखने को मिल जाएंगे, सिकंदर रजा देखने को मिल जाएंगे, कुणाल पांड्या देखने को मिल जाएंगे, क्रिस वोक्स देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद ऋषि धवन, कृष्णप्पा गौतम, तो ये नीचे वाले खेलने वाले नहीं है, तो उसमें से आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है सैम करन को, क्योंकि ये बॉलिंग भी करते हैं, शुरू के दो ओवर डालते हैं और लास्ट में भी दो ओवर डालते हैं। उसके बाद ये अभी तीसरे नंबर पर आ रहे हैं, तीसरे चौथे कभी भी आ सकते हैं, इनको ऊपर भी भेजा जा रहा है, इसलिए इनको जरूर लेना है। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस को भी लेना है क्योंकि ये नीचे आएंगे और निकोलस पूरन के साथ ये भी अच्छे हिट लगाएंगे। उसके बाद बात करें तो यहाँ पर लियाम लिविंगस्टन को भी लेना है आपको, क्योंकि पंजाब की तरफ से भी ये भी नीचे आएंगे, क्योंकि ऊपर वाले विकेट जल्दी गिर सकते हैं क्योंकि ये एवरेज पिच रहने वाला है, इस हिसाब से आपको उनको जरूर सेलेक्ट करना है। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर कगिसो रबाडा देखने को मिल जाएंगे, अर्शदीप सिंह देखने को मिल जाएंगे, हर्षल पटेल देखने को मिल जाएंगे, रवि बिश्नोई देखने को मिल जाएंगे, नवीन उल हक देखने को मिल जाएंगे, नेथन एलिस देखने को मिल जाएंगे, अमित मिश्रा देखने को मिलेंगे, राहुल चहर देखने को मिल जाएंगे, शिवम मावी है, समर जोसेफ है, उसके बाद यश ठाकुर है, मोहसिन खान है, हरप्रीत बरार है। उसके बाद तो नीचे वाले कोई खेलने वाला नहीं है। तो सबसे पहले आपको कगिसो रबाडा को सेलेक्ट करना है क्योंकि ये डेथ ओवर में भी दो बॉल दो ओवर डालते हैं और शुरू के पावर प्ले में भी दो ओवर डालते हैं, तो इनको जरूर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको हर्षल पटेल को सेलेक्ट करना है क्योंकि मैंने बोला ये स्लो पिच रहने वाली है और इस हिसाब इस हिसाब से इनके पास स्लो वन है, तो ये जल्दी से विकेट चटका सकते हैं। उसके बाद रवि बिश्नोई को जरूर लेना है क्योंकि ये भी स्पिन अच्छी कराते हैं। उसके बाद बात करें तो यहाँ पर आपको राहुल चहल को चहर को लेना है क्योंकि यह इनको बहुत ही कम परसेंट लोगों ने ले रखा है। अगर इन्होंने दो तीन विकेट निकाल दिए तो आप ग्रैंड लीग में अच्छा खासी रैंक पा सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन बेस्ट कौन हो सकता है? तो अगर आप कैप्टन ट्राई करना चाहो तो एक तो लोकेश राहुल है ये अपने, उसके बाद आप कैप्टन शिखर धवन है और तीसरे नंबर पर है सैम करन और उसके बाद आपको यहाँ पर रवि बिश्नोई को ट्राई कर सकते हो। चार जनों को आप कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। अगर वॉइस कैप्टन को ट्राई करना है तो यहाँ पर निकोलस पूरन है और जितेश शर्मा है और मार्कस स्टोइनिस है। तो आपको इन तीन को तो वॉइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो और उन चार को कैप्टन ट्राई कर सकते हो। तो मैं इस टीम मार्कस स्टोइनिस को कैप्टन बना रहा हूँ, तो वही शिखर धवन अब हमारे वॉइस कैप्टन रहेंगे। तो इस बात को जो ध्यान रखना। और ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दूंगा और ये फाइनल टीम हमारी साढ़े सात से ठीक जस्ट पहले आती है। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में।